So hey YouTube family good morning and welcome back with new video तो फिर बच्चे होंगे। तो अभी टाइम हो रहा है सुबह के 10 और अभी मैं हूँ मेरे गाँव में। आपने देखा ही होगा मेरे लास्ट व्लॉग में मैं गाँव में आया था एक शादी में। तो हाँ आज मैं आपको देने वाला हूँ मेरे गाँव का पूरा टूर आपको दिखाएँगे कैसा गाँव है मेरा, क्या कुछ है यहाँ पे, कैसे लोग रहते हैं, कैसी जगह है, सब कुछ जो भी होगा। तो हाँ बने रहना वीडियो में, काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला आज की वीडियो। तो चलो स्टार्ट करते हैं हमारे घर से ही। तो ये है एक रूम जहाँ पे मैं सोया था, ये देखो। तो यहाँ पे देखो कुछ इस तरह का सीन है। ऊपर है लकड़ियाँ सारी और उसके ऊपर टीन लगा हुआ है। बाकी यहाँ पे देखो बहुत सारी ड्राइंग है पुरानी जो कि बुआ ने बनाई है। ये पूरी कपड़े के ऊपर सिल के बनाई है देखो बुआ ने। ये सब ना बहुत ही पुरानी है सच्ची में। यहाँ पे देखो लिखा है 1997 उस टाइम में पैदा भी नहीं हुआ था, ये तब की बनी हुई है। <laughs> और यहाँ पे है हाँ ये देखो उनकी फ़ोटो, हमारे परदादा परदादी और हमारी नानी।
मेरे दादा दादी।
तो हाँ कुछ इस तरह का रूम था ये वाला। एक रूम अंदर है, आपको ये भी दिखाते हैं। तो ये है मंदिर वाला कमरा, देखो ये भी कुछ उस तरह का ही है, ऊपर लकड़ियाँ लगी हैं सारी।
सबसे बड़ी चीज़ है कि ये जो हमारे नीचे वाली फर्श होता है ये होती है मिट्टी की। मतलब बाहर से तो पत्थर हैं अंदर से इसको जैसे वहाँ प्लेन में तो जैसे सीमेंट और उसका वो बनाते हैं ना यहाँ मिट्टी से लीपते हैं गोबर और मिट्टी।
हाँ। गाइज यहाँ पे ना इसके अंदर पत्थर हैं सारे और बाहर से ये लिपा हुआ है मिट्टी से। तो यहाँ पे कुछ इस तरह की बनती है दीवारें और फर्श। देखो फर्श भी ऐसा ही है, ये देखो।
ये पैरों को नुकसान नहीं करते।
और गाइज ये है यहाँ की अलमारी, ये देखो कुछ इस तरह की अलमारी होती है यहाँ पे। यहाँ पे काफ़ी सामान पड़ा है अंदर। बाकी बस यही था एक कमरा। तो हाँ दो ये कमरे थे और एक कमरा यहाँ पे सेम वैसा ही, और एक ये है बैठने का बाहर। और यहाँ पे देखो विंडो भी है हमारी मस्त। तो यहाँ से हम देख सकते हैं बाहर का नज़ारा, देखो क्या मस्त लग रहा है भाई। तो हाँ देखो कुछ इस तरह का है हमारा घर अंदर से, आपको दिखा दिया सारा। और बाहर से हमारा घर कुछ इस तरह का लगता है देखो। और हाँ यहाँ पे है गोट जहाँ बनता है खाना, यहाँ पे चूल्हा है और यहाँ पे गैस भी है और यहाँ पे लकड़ियाँ रखी है जलाने के लिए। तो हाँ ये है यहाँ की रसोई, ये देखो। तो एक गोट ये है खाना बनाने वाला, एक गोट ये है जहाँ पे हमारी गाय रहती थी पहले, अब तो गाय है नहीं, अब तो हमने गाय दे दी। यहाँ पे गाय को बांधते थे अंदर, इसके अंदर, और यहाँ पे नहाते हैं। ये है यहाँ का बाथरूम। <laughs> देखो कुछ इस तरह का। तो हाँ यही था हमारा घर। अब चलते हैं हमारे धारे की तरफ। तो यहाँ पे हमारा घर है और घर के बिल्कुल पास में बगल में है धारा। चलो हम पहुँच गए। ये है सबसे मेन जगह गांव की कह सकते हैं। गाइस यहाँ से आता है बिल्कुल फ्रेश नेचुरल वाटर। तो सारे गांव के लोग यहीं से पानी लेके जाते हैं अपने अपने घरों में। तो हाँ देखो ये बहुत मेन चीज़ है हमारे गांव की, और ये किसी को नहीं पता कि ये पानी कहाँ से आता है। ये देखो यहाँ से आ रहा है ये, और फिर ऊपर से कहीं से आ रहा है, ऊपर पहाड़ों से। तो काफ़ी लोग बोलते हैं कि ये आता है हिमालय से, डायरेक्ट हिमालय से। तो हाँ हो सकता है क्या पता हिमालय से ही आ रहा हो, है ना, इतना ठंडा पानी। और गाइस धारा के ऊपर है यहाँ पे फील्ड जहाँ हम खेलते थे पहले क्रिकेट यहाँ पे। तो ये बहुत पहले की बात है। तो उस टाइम हम काफ़ी छोटे थे जब हम यहाँ पे खेलते थे, हम होंगे उस टाइम पीयूष की एज के। और ये है गाइस अनार का पेड़ जहाँ पे पहले अनार होते थे, अब नहीं होते। देखो यहाँ से हमने बहुत खाया अनार तोड़ तोड़ के। और हाँ गाइस आपको एक चीज़ और दिखाते हैं। ये है हमारे गांव का सबसे खतरनाक पौधा, इसका नाम है बिच्छू शिशूण, दो नाम है इसके। अगर मैंने इसको हाथ लगाया ना तो मेरे हाथ में इतनी खुजली हो जाएगी ना, और फिर एक अलग सा पेन होता है हाथ में। और यहाँ के स्कूलों में पहले इसका यूज़ करते थे बच्चों को डराने के लिए। जैसे हमने स्कूल में डंडे खाए ना, वैसे यहाँ के बच्चों को ये लगाते थे शिशूण बिच्छू। तो हाँ थोड़ा इससे बच के रहना पड़ता है गाँव में। तो हाँ यही थी हमारी गाँव की धारा, आपको दिखा दी। तो अब जा रहे हैं हम ऊपर हमारे मंदिर की तरफ़, जो कि पापा जी ने बनाया खुद अपने हाथों से। तो चलो दिखाते हैं आपको। और ये है लूटे मतलब गाय भैंस का चारा। तो देखो ये है हमारे घर के बिल्कुल ऊपर मंदिर। और गाइस ये पता क्या है? ये है पार्क। पहले हमारे घर की छत ना इसकी होती थी तो फिर बाद में ये बदल दिया because पानी आता था नीचे बारिश का तो फिर ये बदलने पड़े और अब टीन लगा दिया देखो सबने यहाँ पे। तो हाँ कुछ घर लेंटर के बन गए और कुछ घर टीन के और कुछ घर अभी भी इसके हैं पार्क के।
वो उधर वाला है
वो देखो वो वाला वहाँ पे है। तो देखो वो वाला घर, वो अभी भी पुराना वाला घर है, पार्क का घर। तो यहाँ पे निकाल रही है चाची हमारी चारा। ये देखो, इसमें क्या मिलाते हैं और?
इसमें हरा घास।
गाइस इसमें मिलाते हैं हरा घास जो हमारे खेतों में होता है, फिर खिलाते हैं गाय को। भारी है क्या?
भारी तो नहीं हो रहा है?
अच्छा।
हाँ ऐसा ही ला रही हूँ बात की।
तो अभी गाइस आपको मैंने घर के आसपास का एरिया दिखा दिया है। अब फ़िलहाल चलते हैं ऊपर की तरफ़ और गाँव का एक चक्कर मार के आते हैं, पूरा रोड तक, नीचे तक। चलो दिखाते हैं आपको। तो यहाँ से ऊपर का रास्ता। अम्मा क्या कर रहे हो? गाइस देखो नाइन्टी ईयर्स की अम्मा यहाँ पे लकड़ी ढूंढ रही है, लकड़ी घर लेके जा रही है। गाइस ये है पहाड़ों की ज़िंदगी। अम्मा बहुत स्ट्रॉन्ग है हमारी। <laughs> तो वन लाइक फॉर अम्मा। और ये जो रास्ता है यहाँ से ऊपर का, यहाँ पे गाय चराते हैं ऊपर जाके तो वहाँ पे ऊपर फ़ील्ड है बहुत बड़ा, लेकिन हमें जाना है नीचे की तरफ़। गाइस यहाँ पे ना एक डॉगी था जो मेरे ऊपर हमेशा भौंकता था। है ही नहीं गाइस अब वो यहाँ पे, पता नहीं कहाँ गया। तो मेरे को वो सीन याद आ रहा है, मैं यहाँ पे हमेशा आता था और फिर वो भौंकता था मेरे ऊपर। <laughs> और अभी गाइस हल्की हल्की बारिश शुरू हो गई है। ये देखो सामने एक और अम्मा, ये भी घास लेके आ रही है। और गाइस ये थी सामने आंगनवाड़ी, जहाँ पे छोटे बच्चे पढ़ते थे। यहाँ मैं पीयूष कुनाली को लेके ना बहुत आया हूँ यहाँ पे। अब ये शायद बंद हो गई है। हाँ। अभी गाइस मैं ऊपर से घूमते घूमते आ गया हूँ रोड में, तो अब चलते हैं हम नदी की तरफ़। तो अभी आ चुके हैं हम पुल के पास। गाइस देखो ये जो पुल बना रखी है ना, ये एक गाँव से दूसरे गाँव को जोड़ने के लिए बना रखी है, वरना इससे पहले नदी पार करनी पड़ती थी जाने के लिए उस तरफ़। तो यहाँ पे ये पुल बना दी। और अभी ना नदी में भी काफी कम पानी हो गया है। पहले यहाँ पे बहुत पानी होता था, गहरा पानी, लेकिन हमने नहाया बहुत है इस तरफ़ भी और उस तरफ़ भी। हम बस नहाते थे नदी में आके बस।
You look so beautiful. And I'm
guys ये वाला घर देखो भाई, पूरा टूटा हुआ है। तो ये वाला घर ना बहुत पुराना हो गया होगा, इसलिए ये गिर गया ऊपर से देखो। तो अभी गाइस मैं काफ़ी दूर आ गया हूँ गाँव से आपको दिखाने के लिए कि दूर से हमारा गाँव कैसा लगता है। तो ये देखो, वो देखो सामने ये है पूरा हमारा गाँव और हमारा घर है वहाँ पे, वो रहा वहाँ पे। तो हाँ देखो दूर से ये कुछ इस तरह का लगता है हमारा गाँव। वहाँ पे गाँव, नीचे सारे खेत ही खेत और चारों तरफ़ पहाड़। तो अभी आ चुके हैं नीचे नदी में, अब चलते हैं नदी नदी के रास्ते हमारे घर तक। बाकी देखो मौसम, मौसम भाई बारिश का हो रहा है और हल्की हल्की बूंदें भी गिर रही हैं।
And I'm so lucky to be yours.
Guys एक ये जगह भी है नहाने की, तो यहाँ भी काफी नहाया हमने। गाइस देखो क्या दिखा, ये देखो भाई, ये है हड्डी, भाई इतनी बड़ी हड्डी।
ओ। गाइस अभी घूमते घूमते हम आ चुके हैं हमारे गाँव के सबसे मेन मंदिर में, दिखाते हैं आपको। तो ये है हमारे गाँव का सबसे मेन मंदिर। गाइस ये जो पेड़ है ना सामने, ये है पहाड़ी फ्रूट्स के। ये देखो, ये है पहाड़ी फ्रूट किलमोड़ी। अभी ना ये हल्के हल्के आए हैं, देखो हल्के हल्के बिल्कुल। ये ना जून जुलाई तक पूरे पक जाएँगे, फिर आता मज़ा खाने में इनको। अगर हो पाए तो दिखाएँगे आपको पक्का उस टाइम आके यहाँ पे पहाड़ी फ्रूट्स हमारे। तो हाँ बस यही है। अब चलते गाइस दोबारा से घर की तरफ़, खेतों के रास्ते ऊपर। चलो। गाइस देखो ये है सारे खेत गाँव वालों के, तो इनमें हमारे खेत भी है काफ़ी उस तरफ़। तो बस यही है हमारा खेत वाला एरिया पूरा। चलो भाई चलते हैं अब। और गाइस ये है हमारे गांव की सबसे मेन दुकान, बीस्ट जनरल स्टोर। तो सारे यहीं से सामान लेते हैं गांव वाले। और भी दुकान है लेकिन वो काफ़ी दूर है यहाँ से, ये है सबसे पास में।
You look so beautiful, and I'm
guys कितना प्यारा है यार। हेलो, फाइनली पहुँच चुके हैं घर। भाई अब मैं काफ़ी थक गया, बहुत घुमाया मैं, पूरा गांव घुमाया भाई। तो अब पियेंगे पहले चाय। तो चाय बना ली है और साथ में खाते हैं बिस्कुट। गाइस इतने ठंडे मौसम में ना चाय बहुत ज़रूरी है भाई। तो अब लेके आते हैं पानी धारा से, यहाँ पानी नहीं है भाई।
Jump into the car on a Friday night. I wanna drive with you. Looking for a bar in the nearest town.
तो भी टाइम हो गया शाम के पाँच और देखो भाई बारिश शुरू हो गई। गाइस अब देखना अब और ठंड हो जाएगी कल से।
क्या पता बर्फ़ गिर जाए।
नहीं बर्फ़ नहीं गिरेगी अब। गाइस बर्फ़ तो नहीं गिरेगी यार, अब टाइम क्या है बर्फ़ का, मतलब मार्च आ गया अब तो, अब तो कहाँ बर्फ़ गिरेगी।
ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, अगर ज़्यादा बारिश आएगी ना तो अप्रैल तक बर्फ़ गिरती है।
हैं?
अप्रैल तक हाँ।
अच्छा। गाइस पापा जी कह रहे हैं कि बर्फ़ गिर सकती है।
लंबा टाइम, दो घंटा, चार घंटा, छह घंटा ऐसे।
अगर दो तीन घंटे चार घंटे लगातार बारिश आएगी ना तो बर्फ़ गिर सकती है। हाँ अभी तो फिलहाल हल्की हल्की हो रही है। गाइस फिलहाल हम बना रहे हैं अब मैगी। अब बहुत भूख लग रही है तो चलो मैगी बनाते हैं मस्त। गाइस फाइनली मैगी बन चुकी है भाई।
बस बस।
तो पापा जी बताओ कैसी बनाई है मैंने मैगी?
भाई मस्त हो गया।
<laughs> अरे वो तो मैं बनाता ही मस्त हूँ यार पापा जी यार।
मस्त एकदम। भाई मज़ा आ गया भाई।
चलो खाते हैं फिर मिलते हैं आपसे। तो फिलहाल खा लिया मैगी, पेट फुल हो गया। चलो अब चलते हैं अंदर, अब कहीं जा भी नहीं सकते because बारिश आ गई।
We don't have a plan and the night is young. It doesn't matter what we do.
तो अभी गाइस बाहर अंधेरा हो चुका है और मैं आ गया हूँ अपने बेड पे। तो बस अब थोड़ी देर में करेंगे डिनर और फिर सो जाएंगे। बाकी आज मैंने आपको दिखाया हमारा गांव जितना मेरे से हो पाया। तो बताना कैसा लगा आपको। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो don't forget to like, comment and subscribe. तो see you all in the next video, till then take care, bye bye, love you all, bye guys.
Ain't nobody like.
और अम्मा कह रही थी मेरे को कि शादी कब कर रहा है। मैं नहीं करता शादी शुदी, शादी से दूर।
क्यों इतना अच्छा लगा, क्यों नहीं करता है तू शादी?
नहीं
हम्म, हम तो तेरी शादी में आने के लिए तैयार हैं, तू कह रहा है नहीं करते हैं शादी।
नहीं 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 गाइस, शादी नहीं करनी,
हम्म, क्यों नहीं करनी है यार शादी? शादी करके तो घर की गृहस्थी बनने वाली ठहरी।
नहीं बनानी ना।
क्यों? साहिल क्या करेगा फिर?
मैं लूँगा संन्यास।
हम्म।
And you're taking me high. Ain't nobody like you.
I'm not coming down. Ain't nobody like you.